श्वामी बिवेकानन जन्ती के मौके पर बोरी बली के स्वामी बिवेकानन चौग पर श्वामी बिवेकानन प्रतिमा का नूतनी करण और आठ गैलरी का उद्घाटन भाजपा बिधायक मुंबई अध्यच आसी सेलार के हाथो किया गया इस इस्मृति का नूतनी करन और आर्ट गेलरी की परिकलपना बोरी बली के बीजेपी विधायक सुनीर राले द्वारा किया गया आपको बता दे कि इस उधगाटन के साथ कांदी वली पस्चिव महाबीर नगर में अंतर राष्टी इस्तर के स्केटिंग रिंग, बॉक्सिंग और बास्केट बाल, स्पोर्ट्स कमप्लेस का उधगाटन भी भाजपा मुंबई अध्यद बिधायक आसीज सिलार के हाथों किय गया, यह स्केटिंग रिंग बनाने की भी परिकल्पना विधायक सुनिर राणे ने की थी, उधगाटन के बाद ही बच्चों ने स्केटिंग रिंग पर स्केटिंग का सांदार प्रदर्शन किया, जिशे मवजूद लोगों ने खूब सराहा, कारिकराम में पहलवान, ओलम अधिकारी और करकरता भारी संख्यामी मुझूद रहें, इस पर देखिए, खबर इंडिया किये, खास कवरेज वो रखे और आप लोगों ने जिस तरह से बोरियुली करों ने, जिस तरह से सभी कारिकरमों को सराहा उलेकनी है, जो काम हमारी सभी के टीम ने मिलके किये, और आज बोरियुली में मुझे आनंद होता है कि पहला आंतर राश्टिया दरजा का स्केटिंग रिंग, यह हमने तो यह दूसरा है बोरियुली के लिए, लेकिन आंतर राश्टिया दरजे का स्केटिंग रिंग, उसी के साथ साथ बॉक्सिंग और उसी के साथ साथ बास्केट बॉल, टाइकवांडो और जुडो, यह हमने उसमें जोड दिया है, बहुती आदुनिकता से काम करने वाले औ हम सभी लोग करते हैं, और मुझे लगता है कि आज का यह दुरुष्या आप सभी ने देखा है, और यह दुरुष्या इसी चिर परिचित बोरियुली के नागरिकों का है, जिनके आज के आदुनिक पीडी के बच्चे इस कारेकरम में सम्मिलित होके इस मैदान पे उपस्त विदायर जी कुछ स्केटिंग के लिए चार्ज रखा जाएगा? मैं मानता हूं कि आने वाले समय में बोरियुली यह स्पोर्ट्स का खिलाडियों का एक नगर बनेगा, इसा मेरा विश्या इसके लिए 26 जनवरी तारीक मैंने तई किये प्रजास सत्ताक दिन की, या फिर उसके आगे पीछे दो-चार दिनों में राइफल कलब का बहुत ही सुन्दर राइफल कलब, जैसे हम जानते है कि राइफल शूटिंग के माध्यम से अपनी नेमबाज अंजली भागवत पूरे देश से लेके विदेश तक पहुंची थी, अपने रागविंद्र सियां और आठोड वो भी पहुंचे थे, अलग-अलग जिसमें हम क बहुत है, वहाँ पर आने वाले 20 दिनों में शुरू होने मारा, अभी यह आपने देखा, इसको बनाने में मुझे एक साल लगा, राइफल शूटिंग कलब बनाने में करीबन 6-8 महिने लगे, जिसके बाहर का जो गार्डन है, उसको अभी बनाने में और 1-2 महिने लगेग मैंने मानगर पालिका के आयुकत सन्माने नेश्ची एकबाल सियां चहल जी को ये दर्खास किया, अनुरत किया है, कि वरली के बाद, ऐसा है कि आप सभी ने देखा, ओलिम्पिक्स में घोडों का महत्व है, घोडे सवारी का, घोडे अबस्टेकल्स पार करके जाते हैं उस गोरियुली के मैदानों को देखते हुए, एक मैदान गोरियुली में नए रूप से घोड़ स्वारी के लिए, बच्चों के लिए हम बनाने वाले हैं और आप सबको उसका नहीं होता भी है। उसी के साथ साथ ठाने कुस्तल रोड का उल्लेक है, उसी के साथ साथ बहुत सारे रास्तों का निर्मान हैं, उसी के साथ साथ बोरियुली से गोराई, यह जो ब्रिज बनने का लक्ष हमारे सन्वाननिय संसद श्री गोपाल छेटी जी ने भी रखा था, जो बोरियुली में रहते हैं, उनको गोराई में जाना, गोराई गाउं में रहते हैं, मनोरी गाउं में रहते हैं, जहां पर अस्पताल की भी सुविदा नहीं है, अगर ब्रिज बने तो अस्पताल होगा, ब्रिज बने तो पानी की समस्या दूर होगी, ब्रिज बने तो नागरीकों को सहत और आ बढ़ेगा और गोराई मनोरी में रहने वाले लोगों को भी आरुग्य की सेवा सुवीदा मिलेगी अच्छे स्कूलों में आना जाना होगा आदिवासी इलाका है बहुत सारे आदिवासी पाड़े है छोटे छोटे बच्चियों और बच्चियों का शिक्षा के माद्यम से ब रास्ता कम हुआ 15 मिनिट में वह रास्ता पार होता है आज अगर आपको गोराई गाउ जाना है या फिर गोराई गाउ या मनोरी में किसी नागरी की कुछ कारण से दुरगड़ना गरस्त होते है या फिर बिमार गिरते है तो यहां से अंबूलन जाने के लिए 36 किलोमेटर लगते हैं और इसके लिए मेरा मानना है बहुत सारे लोगों को लगता है ब्रिज की आवशक्ता क्या है लेकिन ब्रिज होगा ब्रिज की आवशक्ता बहुत सारे लाखों लोगों को है परियटन भी होगा बोट की सुवीदा भी होगी बोट मेंसे भी परियटक जाएंगे आने वाला समय यह आदूनिकता के माध्यम से एक आदूनिक भारत इस भारत के निर्मान के लिए अधरणिया प्रदान मंत्री शी नरिंद्र मोधी जी काम करते हैं उनी के साथ-साथ कंदे से कंदा मिलाते होएं हम सब कारे करता यह आदूनिक भारत की नीव रखने का काम हम इवली